बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वीनस टीवी के साथ मैं हूं आपका होस्ट, आपका मेज़बान मोहम्मद अली Panjwani. आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्टॉक गाला। नाज़रीन, सबसे पहले स्टॉक एक्सचेंज की बात करें और जिस हिसाब से मार्केट बिहेव कर रही है टेक्निकल इंडिकेटर्स पे, अगर डे चार्ट पे हम देखें तो मार्केट जो है वो थोड़ी बहुत 42,300 से लेकर और 41,700 के बीच का ही रेंज बनाया हुआ है। तकरीबन ये 500 पॉइंट का रेंज बनता है, मार्केट इसी रेंज में है और रेंज बाउंड है मार्केट इस वक्त। और मार्केट को जो है अगर बुलिश मोमेंटम बनाना है तो मार्केट को जो है वो बयालीस हज़ार आठ सौ तिरासी का लेवल ब्रेक करना है, जो कि अगर देखा जाए तो 1100 पॉइंट ऊपर है आज की मार्केट के हिसाब से। तो ये मामला चल रहे हैं। अब जो सपोर्ट है मार्केट का, सपोर्ट की अगर बात करें डे चार्ट पर अगर हम देखें तो पहला जो सपोर्ट बनता है वो चालीस हज़ार चार सौ इकतीस पर है, दूसरा जो सपोर्ट बनता है वो उनतालीस हज़ार चार सौ उनतालीस पर है। ये मार्केट के मामला चल रहे हैं और मार्केट जो है वो रेंज बाउंड है और जो चीज़ें आ रही हैं, जो चीज़ें ट्रिगर होती जा रही हैं, जिस हिसाब से माशी मामला की बातें चल रही हैं, IMF का पैकेज कितना मुस्बत आया है और उसके कितने नेगेटिव समरात आए हैं, इस पे भी आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात कर लें, रिकॉम्पोजिशन हुआ है KSE100 index का और तकरीबन देखा जाए तो तीन कंपनियां ऐड हुई हैं और तीन कंपनियां जो हैं उसके यानी एग्जिट हुआ है। और सबसे पहले बात कर लें जो तीन कंपनियां ऐड हुई हैं उसमें एयरलिंक कम्युनिकेशन है, रफान मेज़ है, यूनिलीवर Pakistan फूड्स लिमिटेड है। आउटगोइंग कंपनी में अगर हम देखें तो एसगार्ड नाइन है, आयशा स्टील है, आईजीआई होल्डिंग है। अब ये जो तीन कंपनियां आई हैं इसमें सबसे पहले अगर बात करें यूनिलीवर Pakistan फूड की तो उसका वेटेज जो है वो जहाँ तक लग रहा है, अंदाज़ा लग रहा है ज़्यादा होगा। KSE100 index में तक खातिर ख्वाह उस टाइप के शेयर्स नहीं हैं जो यानी मार्केट को ड्राइव कर सके और जो क्वांटिटी है वो कम नज़र आ रही है फ़िलहाल, जिस हिसाब से रिकम्पोजिशन भी हो रही है और कोशिश भी हो रही है। इसकी बुनियादी वजह यह है कि हमारे यहाँ पर हमारा जो स्टॉक एक्सचेंज है इसमें जो अच्छे फंडामेंटल साउंड स्टॉक्स का फुकदान है, कमी है और जो कंपनीज़ हैं, जो लिस्टेड कंपनीज़ हैं वो ज़्यादातर जो है वो उस हिसाब से अर्निंग प्रेजेंट करने में नाकाम रही हैं। देखा जाए तो तकरीबन 100 से ऊपर कंपनियां ऐसी हैं जो इस वक्त या तो डिफ़ॉल्ट काउंटर पर है या वो सस्पेंडेड हैं। तो एक तरह से देखा जाए तो टोटल मार्केट का Pakistan स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड कंपनी का 20% कंपनियां ऐसी हैं जो कि सस्पेंडेड हैं, जो कि डिफ़ॉल्ट काउंटर पर हैं और जिसकी वजह से इन्वेस्टरों ने काफ़ी ज़्यादा नुकसान किया है। तो ये चीज़ें हैं, ये मामलात हैं। KSE100 index का भी पूरा अगर आपको डेटा बताया जाए तो उसमें जो हम मामला देखें तो यानी बैंकिंग सेक्टर, जो हमारा फर्टिलाइज़र सेक्टर है, इसके अलावा रिफाइनरी सेक्टर है, इसके अलावा बहुत सी ऐसी यानी कम कंपनियां हैं जो रिटर्न अच्छा देती हैं। इंजीनियरिंग सेक्टर है वो अच्छा रिटर्न दे देती हैं dividend wise, oil and gas exploration companies हैं वो अच्छा रिटर्न दे देती हैं, oil and gas marketing companies में चंद कंपनियां ऐसी हैं जो रिटर्न अच्छा देती हैं। इसके अलावा अगर हम देखें तो काफ़ी ज़्यादा जो सेक्टर्स हैं और जो कंपनीज़ हैं, लिस्टेड कंपनीज़ हैं, उनमें जो फंडामेंटल साइड पे मामलात हैं वो कम है। हम वंस अगेन देख रहे होते हैं हमारे मार्केट में जो वॉल्यूम लीडर्स होते हैं वो ज़्यादातर स्पेकुलेटिव स्टॉक्स होते हैं, वो स्टॉक्स होते हैं जो या डिफ़ॉल्ट काउंटर्स पे हों या जिनके मामला जो है फाइनेंशियल तौर पे और फंडामेंटल साइड पे अच्छे नहीं चल रहे हों, उन चीज़ों में हम जो है वो वॉल्यूम्स देख रहे होते हैं। और KSE100 index के एक आध जो है वो पार्टिसिपेंट जिसमें होते हैं हमें नज़र आ रहे होते हैं। तो ये बहुत बड़ा अलमिया है, इन चीज़ों को सॉर्ट आउट करना है और मामला थोड़े ऐसे दो सिमत में ले जाने कि जो Pakistan का जो इमेज है वो बेहतर हो, पाकिस्तानी स्टॉक मार्केट का इमेज बेहतर हो, यहाँ का इन्वेस्टर जो है वो एक अच्छा हेल्दी रिटर्न लेके जाए। इन्वेस्टर का जो फीडबैक है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है, इन्वेस्टर का जो एक्सपीरियंस है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है। और जिस हिसाब से मार्केट में काम चलता है, स्पेकुलेशन पे काफ़ी ज़्यादा काम चलता है, दीगर ममालिक के तनासुब से अगर हम देखें तो Pakistan Stock Exchange में अगर हम ये मामला देखें तो काफ़ी ज़्यादा है और स्पेकुलेशन ड्रिवन जो है हमारी मार्केट काफ़ी ज़्यादा है। तो इन चीज़ों को थोड़ा चेंज होना होगा, इन चीज़ों के मामलात को थोड़ी दुरुस्त सिमत में लेके जाना होगा। इसके अलावा अगर हम बात करें तो वंस अगेन पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी भी नज़र आ रही है और जो स्ट्रीट पॉलिटिक्स खेली जा रही है पीटीआई की तरफ से, imrankhan साहब जो चेयरमैन है पीटीआई के, उनकी तरफ से जो स्ट्रीट पॉलिटिक्स खेलने की कोशिश की जा रही है और जो नैरेटिव बिल्ड करने की कोशिश की जा रही है वो अभी करंट माशी हालात के लिए मुस्बत नहीं है और सबको जो है अपना पार्टिसिपेशन अदा करना होगा, सबको जो है मुस्बत रोल अदा करना होगा। Pakistan के जो भी करंट हालात चल रहे हैं, माशी मामला चल रहे हैं, उनसे निकलने के लिए Pakistan को जो है एक राह हमवार होनी होगी और उसके लिए जो है हम देखें तो सबको अपना किरदार अदा करना होगा, पॉजिटिव किरदार अदा करना होगा। इसके अलावा अगर हम बात करें तो शंघाई कॉरपोरेशन का जो ऑर्गेनाइजेशन है, इसकी जो मीटिंग्स चल रही हैं, इस पर सबसे पहले बात कर लें तो यानी प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब जो हैं उन्होंने ट्वीट किया है और इस समिट में, समिट को अटेंड करने से पहले उन्होंने जो है वो अपने अजीज़ हमवतनों को जो है उन्होंने ट्वीट किया है और कहा है कि वो इस समिट पर जा रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा जो है वो पॉजिटिव इस चीज़ इन मामलात को लेकर काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है। इनकी जो मीटिंग हुई है अभी रशिया के सदर व्लादिमीर पुतिन से मीटिंग हुई है।
ये जो मीटिंग है इसमें व्लादिमीर पुतिन की तरफ से, रशिया की तरफ से जो गैस पाइपलाइन है जो काफ़ी ज़्यादा ताखीर का शिकार है, हम देखें तो मुस्लिम लीग नून के ही दौर में ये मामला शुरू हुए थे और रशिया ने जो है वो ख्वाहिश का इजहार किया था कि वो जो है गैस पाइपलाइन के मामलात को लेकर चलेंगे। तो शहबाज शरीफ साहब को भी जो है उन्होंने इस चीज़ की ऑफ़र की है और बात की है कि गैस पाइपलाइन में जो काम है, जो ताखीर का शिकार है, जो डिले टैक्टिक्स चले जा रहे हैं Pakistan की तरफ से, हम तकरीबन देखें तो चार से पाँच साल हो गए और ये मामला जो है वो काफ़ी ज़्यादा सुस्त रवी का शिकार हैं। इन मामलात को जितना जल्दी हो सके आप प्रोसेस में लेकर आएँ और इससे जो है खित्ते में फ़ायदा होगा और Pakistan जो है इससे बहुत अच्छा रिटर्न लेके जा सकता है। Pakistan जो है माशी तौर पे अपने आप को मुस्तहकम करने की कोशिश कर सकता है। लेकिन अब जो देखना है, जिस हिसाब से मामला चले थे, एक्स प्राइम मिनिस्टर मोहतरम imrankhan साहब ने जब विज़िट किया था रशिया का, और वो भी कोशिश कर रहे थे कि रशिया के साथ जो है गैस पाइपलाइन के डील साइन हो, इसके अलावा रशिया के साथ जो यानी वेपन्स है, वेपन्स का एक्सचेंज और उस तरह के मामला भी हों, और साथ साथ हम देखें तो रशिया से जो क्रूड ऑयल है उसके भी मामलात हों, तो वो वो जो है हमने देखा कि वो डीले हो गए और मामला जो है ख़राब हो गए और पॉलिटिकल अनसर्टनिटी की तरफ मामला चले गए और वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जैसा एक स्टेप आया, जिसके बाद हमने देखा कि हमारे पॉलिटिकल साइड पे काफ़ी ज़्यादा जो है कशीदगी बढ़ गई। अब देखना ये है कि शहबाज शरीफ साहब ने जो इस मैसेज है, जो ये चीज़ है गैस पाइपलाइन की, उसको वेलकम करेंगे नहीं करेंगे और उस हिसाब से जाएंगे कि नहीं जाएंगे। यूएस ड्रिवन पॉलिसी है फ़िलहाल। अगर हम देखें तो हमारे जितने भी माजी के भी मामला चलते आ रहे हैं और अब तक जो हमारे मामला चल रहे हैं, हम जो है हमारा इन्हिसार यूएस की तरफ ज़्यादा है और वेस्टर्न ममालिक की तरफ ज़्यादा है। इस समिट में अगर हम देखें तो वेस्टर्न ममालिक का भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट नज़र आ रहा है, क्योंकि देखा जाए तो 40 परसेंट पॉपुलेशन जो है उसका ये समिट है। ये ममालिक में अगर हम देखें तो उज़्बेकिस्तान है, Pakistan है, इंडिया है, चाइना है, रशिया है, ये सारे ममालिक जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखते हैं खित्ते में। और तकरीबन अगर देखें तो इंडिया और चाइना भी जो है वो काफ़ी ज़्यादा कसीर पॉपुलेशन है और टोटल देखा जा रहा है तो ये फोर्टी परसेंट जो पॉपुलेशन है उसकी रिप्रेजेंटेटिव हो रही है। और इसमें हम देखें तो चंद ममालिक ऐसे हैं जिनके आपसी मामला जो है वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। एग्जाम्पल दे दूँ, Pakistan इंडिया और इंडिया और चाइना के मामला हम देखें तो उस हिसाब से उस लेवल के नहीं हैं। और ये स्पेकुलेशन चल रही है और ये बातचीत चल रही है कि इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब जो हैं वो विज़िट, वो मुलाकात कर सकते हैं अपने पाकिस्तानी हम मनसब हमारे प्राइम मिनिस्टर मोहतरम शहबाज शरीफ साहब से, और इसके अलावा चाइनीज़ प्रेसिडेंट शी जिनपिंग से जो है वो मुलाकात कर सकते हैं, इसकी भी एक्सपेक्टेशन है। और ये जो समिट हो रहा है, समिट का सबसे बड़ा जो यानी इशू है जिसको हाईलाइट किया जा रहा है वो अभी इंटरनेशनल इकोनॉमिक्स के जो मामलात ख़राब हो रहे हैं, हम देख रहे हैं यूएस डॉलर जो है मज़ीद स्ट्रॉन्ग होता जा रहा है और यूएस डॉलर के स्ट्रॉन्ग होने की वजह से जो है दीगर ममालिक की करेंसी है वो डी वैल्यू होती जा रही है। उसके हम हालिया एग्जांपल देखें, Pakistan जो है वो मुसलसल डी वैल्यू होता जा रहा है, पाकिस्तानी करेंसी जो है वो मुसलसल डी वैल्यू होती जा रही है। और अब तक जो यानी हम देखें जो दसवां सेशन है इसमें सत्रह आशारिया अट्ठाईस रुपये जो है पाकिस्तानी रुपी वो डी वैल्यू हुआ है और डॉलर मजबूत हुआ है। तो इन चीज़ों के पेश नज़र सबसे बड़ी जो बात होगी, सबसे पहल जो होगी वो माशी मामलात पर होगी और किस तरह से जो है वो ये यूएस ड्रिवन इकोनॉमी है जो पूरी दुनिया पे कंट्रोल करती है, पूरी दुनिया पे काबिज़ है, इससे किस तरह से छुटकारा हासिल किया जाए और इसका ऑल्टरनेट क्या बनाया जाए, कौन सी ऐसी ऑल्टरनेट करेंसी होनी चाहिए जो इन मामलात को आगे लेकर चलें। तो काफ़ी ज़्यादा मुस्बत अप्रोच है रशिया की तरफ से और चाइना की तरफ से। अब देखना यह है कि इस खित्ते के दीगर ममालिक इन चीज़ों पे किस तरह से मामलात को चलाते हैं और यूएस और वेस्टर्न जो हम देखें पार्टिसिपेंट्स हैं, वेस्टर्न ममालिक हैं, वो किस तरह से इन मामलात पे असरअंदाज होते हैं। Pakistan के मामलात हम देख रहे हैं तो Pakistan जो है वो काफ़ी ज़्यादा बैकफुट पर है। IMF के भी मामलात हम देख लें तो Pakistan जब से IMF के प्रोग्राम में गया है तो थोड़ी बहुत उम्मीदें थी, थोड़े बहुत मामला थे कि ये जो 1.17 बिलियन डॉलर जो मिले हैं उससे जो है वो मामला दुरुस्त सिमत में जाएंगे, Pakistan को जो है मज़ीद जो है ममालिक से मामलात मिलेंगे और जो फ्रेंडली कंट्रीज़ हैं वो इन्वेस्टमेंट करेंगे Pakistan में, क्योंकि Pakistan जो है वो IMF के पैकेज में एंटर हो चुका है। IMF जो है वो चेक एंड बैलेंस रखेगा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो ये प्रोसीजर हुआ इसका हमने प्रैक्टिकल इम्प्लीकेशन देखा कि इसके बाद जो है और मामलात ख़राब हो गए Pakistan के, और Pakistan देखा जाए तो इसमें फ्लड में भी फंस गया है और फ्लड के भी मामलात काफ़ी ज़्यादा ख़राब होते जा रहे हैं, दिन बर दिन जो नंबर्स आते जा रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब हैं। थोड़े बहुत आप लोग के साथ आधा तो शुमार शेयर कर दूं कि जो हम मजबूर हैं, हम जो चीज़ें इंपोर्ट करने में मजबूर हैं उसमें सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट है हमारे पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हैं। पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स अगर जुलाई के तनासुब से अगर हम देखें तो अगस्त में हमने उनतीस आशारिया नब्बे परसेंट ज़्यादा पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स जो है वो इंपोर्ट किया है। इंटरनेशनल क्रूड ऑयल अगर हम देखें तो डिस्काउंटेड है और तकरीबन 100 डॉलर से नीचे चल रहा है, 90 डॉलर से भी नीचे आ गया है वो। तो इस वजह से हम देख रहे हैं कि जो बाय प्रोडक्ट्स हैं पेट्रोलियम और जो मेन क्रूड ऑयल है उसमें हमने इजाफा देखा है। क्रूड ऑयल अगर हम देखें तो हमने तकरीबन 10 परसेंट जो है वो ज़्यादा इम्पोर्ट किया है अगस्त के महीने में जुलाई के कंपैरेटिवली अगर देखें। और दीगर जो यानी बाय प्रोडक्ट्स हैं क्रूड ऑयल के वो हमने सत्ताईस आशारिया इक्यासी परसेंट जो है हमने इंपोर्ट किया है।
एल एन जी अगर हम देखें तो तिहत्तर आशारिया सिफर छः परसेंट इम्पोर्ट किया है ज़्यादा जुलाई के तनासब से, और जो पेट्रोलियम गैस गैसेज हैं वो हमने पैंतीस आशारिया नब्बे परसेंट जो है वो इम्पोर्ट किया है ज़्यादा। वंस अगेन हमारा हमारी जो पॉलिसी है उसमें जो ताखीर है वो हमारे माशी मामलात को काफ़ी ज़्यादा डेंट दे रही है और हमारे जो माशी मामलात हैं काफ़ी ज़्यादा बिगाड़ पैदा करते हैं। इसमें अगर हम चीज़ें देख लें, जो ऊपर ऊपर से मोटी मोटी अगर हम चीज़ें देखें तो जो क्रूड ऑयल है वो भी हम इंपोर्ट कर रहे हैं, इसके बाय प्रोडक्ट्स भी हम इंपोर्ट कर रहे हैं। यूरो फाइव के तर्ज का जो है हम पेट्रोल वो यानी सप्लाई कर रहे हैं और वो सेल कर रहे हैं, जबकि यूरो फाइव हम खुद जो है वो रिफाइन नहीं करते, हम यूरो टू रिफाइन करते हैं। पूरी दुनिया को अगर हम देखें तो वो अपने मुफाद के यानी पर काम करती है और जो उनको चीज़ें सही लगती हैं, जो उनकी इकॉनमी को चीज़ें मुस्बत लगती हैं, वो उन पर काम करते हैं। हम जो है हमें डिक्टेट किया जाता है IMF की तरफ से, दीगर इंस्टीट्यूशंस की तरफ से कि आप जो है सी ओ टू एमिशन इतने ना बढ़ाएँ और आप जो है यूरो फाइव के तर्ज का जो पेट्रोल है वो इस्तेमाल करें और कार्बन एमिशन में जो है वो साथ दें। जबकि अगर हम देखें तो यूरोपियन ममालिक ही जो है वो कार्बन एमिशन के मामलात को ख़राब करें, बिगाड़ पैदा करें। और जो हम ये क्लाइमेट चेंज देख रहे हैं और जिसका सबसे बड़ा असर हम देख रहे हैं कि Pakistan में ही हो रहा है, Pakistan में ही सैलाब आ रहे हैं और Pakistan जो है क्लाइमेट चेंज से काफ़ी ज़्यादा जो है परेशान है और उसके माशी मामलात और हम देखें तो एक तरह का एपिडेमिक ही है। आ, हम ये चीज़ें देख रहे हैं और आ, इसकी जो बुनियादी वजह हमें नज़र आ रही है कि यूरोपियन ममालिक जो है वो कोल भी एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं, वो सारे सी ओ टू एमिशंस भी कर रहे हैं और हमें डिक्टेट किया जाता है कि यूरो फाइव के तर्ज का आप जो है पेट्रोल सेल करें। ये सारे मामलात हैं, ये सारी चीज़ें हैं। हम जो है क्रूड ऑयल भी इंपोर्ट करते हैं, बाय प्रोडक्ट्स भी इंपोर्ट करते हैं। तो बहुत स्विफ्टली हमें पॉलिसीज़ बनानी होंगी और जो रिफाइनरी पॉलिसी है उस पर बहुत जल्द काम करना होगा। अगर रिफाइनरी पॉलिसी पे हम काम नहीं करेंगे तो हमें जो है मज़ीद इन चीज़ों पे मुश्किलात होंगी और हमें अगर इंटरनेशनल क्रूड ऑयल दोबारा बढ़ता है, दोबारा सर्ज होता है, प्रोडक्शन अगर कम हो जाती है, प्रोडक्शन कट कर दी जाती है ओपेक की तरफ से, तो ये जो है हमारे हमारे मामलात और मज़ीद ख़राब कर सकता है। थोड़े बहुत सैलाब की भी बात कर लूँ तो नब्बे हज़ार जो है वो डायरिया के केसेस रिकॉर्ड हुए हैं और पूरा जो हम देखें हमारा जो आ, मुल्क है वो इसमें काफ़ी ज़्यादा फंसा हुआ है एपिडेमिक में, जो काफ़ी ज़्यादा मामलात हैं वो ख़राब हैं हमारे और जो दवाई है, अद्वियात हैं, उसकी काफ़ी ज़्यादा शॉर्टेज नज़र आ रही है। टोटल अब जो अमवातें हो गई, अब तक जो रिकॉर्ड हुई हैं, जो गवर्नमेंट के आदाद शुमार है उसके हिसाब से हम देखें तो पंद्रह सौ डेथ्स हुई हैं और ये मामला भी जो है वो आगे मज़ीद बढ़ते जाएंगे और हमें जो है इन चीज़ों से निकलना है और हमें जो हमारे सैलाब मुतासरीन भाई हैं उनकी मदद करनी है। मदद उस हिसाब से करनी है कि जो नेसेसिटी वाली चीज़ें हैं वो उन्हें प्रोवाइड करनी है, जैसे बेसिक राशन है, दवाइयाँ हैं, जो टेंट्स हैं, जो ज़रूरत की चीज़ें हैं, उनको सिर्फ बेसिक नेसेसिटी चाहिए। और जितने भी सैलाब मुतासरीन हैं, आप किसी का भी इंटरव्यू ले लें, किसी से भी आप पूछ लें, वो आपको सिर्फ एक ही चीज़ कहेगा कि काइंडली आप जो ये पानी खड़ा है इसको हटा दें, हम अपने बलबूते पर जो है अपने आप को डेवलप कर लेंगे और हम जो हैं वो किसी से एड नहीं लेना चाहते, किसी से भीख नहीं लेना चाहते। अब जो उनके साथ मामलात हो रहे हैं तो उनकी बॉडी फटीग भी हो रही है और डायरिया की भी शिकायतें हो रही हैं। तकरीबन यूनाइटेड नेशन के आदाद शुमार के हिसाब से हम देखें तो तीन मिलियन यानी तीस लाख बच्चे जो हैं वो मुतासर हैं ये सैलाब के मामलात से, और उनके जो हेल्थ के इश्यूज़ हैं वो भी आगे जाके मज़ीद ख़राब हो सकते हैं। तो डेंगू के भी मामलात हैं, ये जो वाटर वाटर बॉर्न जो डिजीज़ हैं, इसमें डेंगू देख लें, मलेरिया मलेरिया देख लें, तो ये सारे मामला जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा बिगाड़ पैदा कर रहे हैं और हमारे जो सैलाब मुतासरीन हैं वो इन चीज़ों में जूझ रहे हैं, इन चीज़ों से जूझ रहे हैं। हमें जो है सबसे पहले फर्स्ट प्रायोरिटी जो है, अगर किसी भी किस्म की इमदाद करनी है, चाहे वो गवर्नमेंट हो, एनजीओ हो, हमें जो है वो उनको बेसिक चीज़ें प्रोवाइड करनी है, मेडिसिन प्रोवाइड करना है, खाने पीने की चीज़ें प्रोवाइड करनी है, ताकि वो जो है जितना हो सके अपने आप को सेहतमंद रखें और ये जो बीमारियां हैं, ये जो वबा है और ये जो एपिडेमिक है, इससे हम बाहर निकल सकें। कोविड नाइन्टीन के भी मामला चल सकते हैं और कोविड नाइन्टीन भी जो है यूरोपियन ममालिक में अगर हम देखें तो लॉन्ग कोविड कोविड नाइन्टीन एक आ गया है और लॉन्ग जो है वो बॉडी फटीग और ये मामला चल रहे हैं। तो ये चीज़ें भी हमें देखनी है कि ऐसा ना हो कि ये सारे मामला जो है Pakistan में आना शुरू हो जाए। कराची जो है वो इससे सबसे ज़्यादा मुतासर होगा। कराची के अगर हम लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन भी देखें तो वो भी काफ़ी ज़्यादा बिगड़ती जा रही है, स्ट्रीट क्राइम में इजाफा होता जा रहा है। तकरीबन पाँच लाख के करीब जो सैलाब मुतासरीन है वो कराची की कराची का ही रुख करेंगे, क्योंकि कराची जो है बहुत बड़ा शहर है और कराची में इंफ्रास्ट्रक्चर के मामला कदरन बेहतर हैं दीगर शहरों से। तो ये सारी चीज़ें हैं, ये सारे मामलात हैं। गवर्नमेंट को और जितनी एन जी ओज़ है, जितने पार्टिसिपेंट्स हैं, जितने जितने भी जो रिस्पेक्टेबल इदारे हैं, उनको अपना रोल अदा करना होगा। नाज़रीन ब्रेक पर जाते हैं, ब्रेक के बाद आप लोगों के साथ डेटा शेयर किया जाएगा, हमारे साथ रहेगा। Welcome back नाजरीन। नाजरीन वन सेकेंड डॉलर की बात कर लें तो डॉलर जो है मुसलसल बढ़ता जा रहा है, सर्ज होता जा रहा है। हमें जो है वो ट्यूसडे और वेडनेसडे को देखना है। नेक्स्ट ट्यूसडे, नेक्स्ट वेडनेसडे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, ना सिर्फ Pakistan के लिए बल्कि पूरी दुनिया के लिए। फेडरल रिजर्व जो है वो इंटरेस्ट रेट अगर अनाउंस करता है और जो इंटरेस्ट रेट अगर अनचेंज आता है तो अभी करंट सिचुएशन जैसे चल रही है इस तरह के मामला चलेंगे। अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ता है पचहत्तर बेसिस पॉइंट जो आधा दो शुमार लग रहे हैं, जो अंदाज़ा लगाया जा रहा है, जो तखमीना लगाया जा रहा है, अगर वो मामला होते हैं तो ये पूरी दुनिया के लिए वर्स्ट होगा, पूरी दुनिया की मार्केट हो सकता है क्रैश करे, क्योंकि डॉलर जो है मजीद स्ट्रांग हो जाएगा और जो फॉरेन इन्वेस्टर है उसका इखराज हो जाएगा। तो जो फॉरेन इन्वेस्टर आज बाइंग कर रहा है उसके लिए जो है वो नुकसान होना शुरू हो जाएगा, तो वो एग्जिट मारना शुरू कर देगा और जो स्क्रिप्ट्स हैं, जो फॉरेन इंडिविजुअल्स और फॉरेन कॉर्पोरेट्स बाइंग कर रहे हैं, उसमें मजीद सेलिंग आ सकती है और बहुत बड़ा प्रेशर आ सकता है। डॉलर देखें अगर तो इंटर बैंक में जो क्लोजिंग आई है वो दो सौ पैंतीस आशारिया अट्ठासी की आई है। पाक रुपी ने जो डेंट लिया है वो नेगेटिव सिफर आशारिया छियासठ परसेंट है। रिचर्ड बे कोल प्राइस की अगर हम बात करें तो रिचर्ड बे कोल प्राइस दो सौ तेईस डॉलर चल रहा है, इसने चार डॉलर जो है वो गेन किया है। W T I crude oil की अगर हम बात करें तो जो डॉलर स्ट्रांग हो रहा है तो क्रूड ऑयल के रेट्स जो हैं वो नीचे आ रहे हैं और जो डिमांड है उस हिसाब से कम है। जो लोगों के पास जो है वो कुव्वत खरीदनी है, इस वजह से जो क्रूड ऑयल है वो नीचे आता जा रहा है। अगर ओपेक ने जो है वो प्रोडक्शन कट कर दी, फिर जो है वो क्रूड ऑयल दोबारा ऊपर जाना शुरू करेगा। तो जितना नीचे रहेगा, जितना टाइम नीचे रहेगा, Pakistan के लिए उतना मुफीद है, Pakistan के लिए उतना बेनिफिशियल है। और जो इम्पोर्ट्स है उस पर ध्यान रखना है और जो बाय प्रोडक्ट्स हैं उनके मामलात को दुरुस्त करना है। W T I crude oil का रेट अगर हम देखें तो पिचासी आशारिया पिचहत्तर डॉलर चल रहा है, इसने दो आशारिया तिहत्तर डॉलर जो है वो लूज किया है। सोने का दाम इस मुताबिक है, एक तोला सोना एक लाख तिरपन हजार रुपये चल रहा है। दस ग्राम सोने की कीमत एक लाख इकतालीस हजार एक सौ तिहत्तर है। इंडेक्स सोल्यूशन मुताबिक है, मार्केट का करंट इंडेक्स इकतालीस हजार सात सौ बहत्तर पर है। मार्केट ने दो सौ उनतालीस पॉइंट लूज किए हैं। मार्केट की पिछली क्लोजिंग बयालीस हजार ग्यारह पर थी। टोटल तीस करोड़ शेयर का काम हुआ है, जिसमें सत्रह करोड़ शेयर सेटल हुए हैं। सेटलमेंट का परसेंटेज अगर हम देखें तो पचपन आशारिया बावन परसेंट है। पी रेशियो जो मल्टीपल चल रहा है चार आशारिया सत्ताईस का है। मार्केट कैपिटलाइजेशन छह आशारिया अट्ठासी खरब रुपए की है। इजाफा एक सौ चवालीस कंपनी में हुआ है। गिरावट का शिकार दो सौ छह कंपनी है, बरकरार इक्कीस कंपनी है। एक साल का रिटर्न अगर हम देखें तो नेगेटिव दस आशारिया बानवे परसेंट है। अब तक का रिटर्न अगर हम देखें तो नेगेटिव छह आशारिया तैंतीस परसेंट है। डे रेंज मुताबिक है, मार्केट ने नीचे इकतालीस हजार सात सौ चौबीस का लो बनाया, जबकि ऊपर बयालीस हजार तीन सौ ग्यारह का हाई बनाया। बावन हफ्तों का रेंज मुताबिक है, मार्केट ने नीचे उनतालीस हजार पाँच सौ इकतालीस का लो बनाया, जबकि ऊपर सैंतालीस हजार छह सौ आठ का हाई बनाया। फीपीलीबी डेटा इस मुताबिक है, फीपीलीबी डेटा के हिसाब से अगर हम देखें तो सबसे बड़ी जो बाइंग आई है वो फॉरेन इंडिविजुअल्स की आई है। सेकंड नंबर पे अगर हम बाइंग देखें तो ओवरसीज पाकिस्तानी की आई है। सेलिंग साइड पर अगर हम देखें तो सबसे बड़ी जो सेलिंग है वो म्यूचुअल फंड्स की है। सेकंड नंबर पर अगर हम देखें तो बैंकिंग सेक्टर की है। नाज़रीन, ये था मार्केट का करंट डेटा। उम्मीद है इस डेटा से आप मुस्तफ़ीद हुए होंगे। मार्केट की कंडीशन अभी भी उस हिसाब से खातिर ख्वाह नहीं है और मार्केट जो है वो जब भी एक बुलिश मोमेंटम बनाने की कोशिश कर रही होती है तो मार्केट में एक अच्छी खासी सेलिंग आ जाती है। दीगर जो पार्टिसिपेंट हैं उनका इंटरेस्ट नहीं है, तो मार्केट जो है जब तक इकोनॉमिक कंडीशन उस हिसाब से स्ट्रॉन्ग नहीं होंगे और ये इकोनॉमिक मामला जो है सेटल नहीं होंगे, हमारा जो डॉलर है वो सेटल नहीं होगा, हमारे जो इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट के नंबर सेटल नहीं होंगे। इसके अलावा अगर बताऊं तो फॉर हमारा जो फॉरेन एक्सचेंज है उसमें भी जो है हमें थोड़ा बहुत डेंट पड़ा है। तकरीबन।
एक सौ छिहत्तर मिलियन डॉलर जो हैं वो कम हुए हैं हमारे रिज़र्व, और जो अभी करंट रिज़र्व है वो आठ आशारिया बासठ अरब डॉलर है। तो IMF का भी जो पैकेज है वो भी हमारी इकोनॉमी को संभालने में फ़िलहाल नाकाम नज़र आ रहा है। तो इस वजह से इकोनॉमिक कंडीशन दुरुस्त नहीं है और सिमत जो है वो अभी नहीं बनी है। अपने दोस्तों, रिश्तेदारों, गिरदनों का ख्याल रखिएगा। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।